नमस्कार मैं हूँ आपके साथ जोती का नोजे और आप देख रहे नया भारे दर्पन समाचार आई ये निज़र डालते हैं खबर क्यों हरदोई खबर का प्रकाशन होने के बाद हरदोई पुलिस ने लोडिंग वहानों पर सवारी बैठाने वाले वाहन चालक पर पिहानी प्रभारी निरिक्षक ने कस दियाशिक अज़ा किये हजारों के चालान ट्रैक्टर ट्रॉली डंपर से सावारी धोते मिले तो 10,000 चुर्माना दो ट्रैक्टर ट्रॉली वा पीकप डाले का हुआ चालान अभी हाल ही में ट्रेक्टर ट्रॉली पर सवारी धोने का वीडियो वारल होने के बाद समाच्चार के माध्यम से खबर को प्रकाश में लाया गया जिसके बाद हर्दोई पुलिस एडिशनल स्पी दुर्गेश कुमार सिंग के निदेश पर कोत्वाल बेनी माधव तिरपाथी वा अध्रिक्ट कोत्वाल पीपी सिंग के नत्रित्व शहाबाद तिराहा बस स्टेंड गोपा मौूर पुलिस चौकी पर ट्रेक्टर ट्रॉली पिकप डाले पर सवारियों को ले जा रहे वहानों पर शिकन्जा का सांग पुलिस ने दो ट्रेक्टर ट्रॉली वा एक पिकप डाले का चालान सावारियां धोने पर किया कोदवाल बेनी माधव तिरपाठी ने कहा कि सहालक के चलते ट्रैक्टर ट्रॉली वा पिकप से बारात ले जाने वाहनों के खिलाफ सक्त कारिवाही की जा रही है वाहन चालक बैंड बाजा डीजे तो लागते ही हैं साथ में बजाने वारे भी बैठा लेते हैं जो की बहुत ही खतरनाक है कजबे में जगा जगा जड़जर तार मौत बनकर नीचे लटक रहे हैं किसी भी समय हाथसा हो सकता है चार साल पूर्व करावा रोड पर डी सीम पर लगे बैंड बाजा में बिजरी के तार टैच हो जाने से चार लोगों की जलकर मौत हो चुकी है अत्रिक्त कोदबाल पीपी सिंग ने कहा कि अब ट्रैक्टर ट्रॉली डाला वा डंपर पर सवारिया ढोने वालों के खिलाफ सक्त तारेवाही करते वे दस हजार रुपे का जिर्वाना वसूला जाएगा सभी पुलिस कर्मियों को सफर्ष्ट निर्देश दिया कि किसी विहार में ट्रैक्टर ट्रॉली और ट्रक में यात्रा ना होने दिया जाए इसका उलंगन करने वालों के खिलाफ कारेवाही की जाए मोहित गुर्ता की रिपोर्ट इस खबर में बस इतना ही बने रहे नया भारत दर्पन समचार के साथ